इंग्लिश की आज हम पोइम शुरू करने जा रहे हैं the big baboon. All right, तो चलिए इस पोइम को पढ़ना शुरू करते हैं। मेरी सभी स्टूडेंट्स से एक ही रिक्वेस्ट है कि इस वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक ज़रूर देखें, क्योंकि इस वीडियो के अंदर अंदर हम इस लेसन के, इस पोइम के जो कंप्रीहेंशंस के जो क्वेश्चंस हैं वो सारे इस वीडियो के अंदर कवर करने वाले हैं। तो let us start without wasting any time. The big baboon is found upon the plains of caribou. यहाँ पे बेबून, बेबून वर्ड का मीनिंग क्या है? बेबून क्या होता है? एक लार्ज मंकी जिसका एक बहुत लंबा फेस होता है। Means a large monkey with a very long face, उसको क्या कहते हैं? बेबून कहते हैं। अक्सर हमने अपने इर्द गिर्द या इंडिया में हमने देखा होगा कि हम बंदर तो देखते हैं, मंकीज तो देखते हैं, लेकिन इस तरह के मंकीज जो हैं वो इंडिया के अंदर नहीं फाउंड किए जाते हैं। The plains of caribou, second line है द प्लेन्स ऑफ कैरिबू। इस तरह के जो मंकीज हैं जो बहुत बड़े होते हैं और जिनका फेस बहुत ज़्यादा लंबा होता है, वो जनरली प्लेन्स ऑफ कैरिबू में पाए जाते हैं। प्लेन्स ऑफ कैरिबू मीन्स मैदानी इलाकों में और कैरिबू जगह में। कैरिबू एक जगह है जो कनाडा में है, कनाडा की एक डिस्ट्रिक्ट है ब्रिटिश कोलंबिया, ठीक है। कनाडा में एक डिस्ट्रिक्ट है ब्रिटिश कोलंबिया, वहां पे एक जगह है कैरिबू, वहां पे इस तरह के बंदर जो है वो पाए जाते हैं वहां के मैदानी इलाकों में। He goes about with nothing on a shocking thing to do. यहाँ पे पोइट क्या कहने की कोशिश कर रहा है? The shocking thing about the big baboon is that he goes about wearing nothing. कि ये एक बहुत ही शॉकिंग चीज है कि बिग बबून जो है वो कुछ भी नहीं पहनते हैं जब वो बाहर निकलते हैं या कहीं पे भी चलते हैं वो तो बिना कुछ पहने हुए निकलते हैं। तो ये पोइट को बहुत ज़्यादा शॉकिंग लगता है ये चीज़ देख के। A but if he dressed respectively, तो पोइट क्या चाहता है कि अगर big baboon can become a gentleman if he dressed up respectively, कि अगर बिग बबून जो है वो उसको अच्छे से ड्रेसअप किया जाए, उसे अच्छे अच्छे कपड़े पहनाए जाएं, तो वो एक तरह से एक जेंटलमैन की तरह दिखेगा। And let his whiskers grow, और अगर उसके फेस के ऊपर और थोड़े ज़्यादा बाल आ जाएं, जस्ट लाइक बियर्ड। विस्कर्स क्या होते हैं? जो हम हमारे नाक के पास, नोज़ के पास और लिप्स के इर्द गिर्द जो हेयर्स होते हैं उनको हम क्या कहते हैं? विस्कर्स कहते हैं। जहाँ फिर आपके बुक के ऊपर दिया हुआ है whiskers, the long stiff hair on the face of an animal, लंबे लंबे बाल जो आ, किसी भी जानवर के फेस के ऊपर होते हैं उनको क्या कहते हैं? विस्कर्स कहते हैं। और पोइट क्या कहता है कि अगर बिग बेबून को एक अच्छा सा ड्रेस पहना दिया जाए और उसके चेहरे के ऊपर और ज़्यादा हेयर्स जो हैं वो ग्रो हो जाएं, how like this big baboon would be to mister so and so.
तो इस तरह का जो बिग बबून है वो किस तरह से दिखेगा? वो बिल्कुल एक जेंटलमैन की तरह दिखेगा। उसे एक अच्छा ड्रेस पहना दिया जाए, उसके चेहरे के ऊपर थोड़े और बाल जो है वो बड़े बड़े हो जाएं, तो वो एक तरह से पूरा का पूरा जेंटलमैन की तरह दिखेगा। तो ये थी हमारी पोइम द BIG BABOON के बारे में, जिसमें पोइट जो है वो क्या कहने की कोशिश कर रहा है कि जो बिग बबून है वो बहुत बड़े मंकीज होते हैं और उनका फेस जो है वो बहुत बड़ा होता है और जो पाए जाते हैं कनाडा के डिस्ट्रिक्ट ब्रिटिश कोलंबिया के मैदानी इलाकों में। पोइट ये देख के बहुत ज़्यादा शौक होता है कि बिग बबून जो हैं वो अक्सर कुछ भी नहीं पहनते हैं। He goes about wearing nothing. All right, तो पोइट क्या सोचता है कि अगर बिग बबून को, अगर इन मंकीज को एक अच्छे तरह से कपड़े दिए जाएं, उनको अच्छे से ड्रेसअप किया जाए और उनके चेहरे के ऊपर और थोड़े बाल जो हैं वो ग्रो करना शुरू हो जाएं, तो वो जो बिग बबून है वो बंदर की तरह नहीं, एक जेंटलमैन की तरह दिखेंगे। तो ये थी एक शॉर्ट समरी अबाउट the.